जाती। आदमी की आयु और आदमी के वर्ष, आदमी की जिंदगी उसकी जीवन से देखी जाती है। अरे अभी अभी 25-30 दिन पहले दशहरा मैदान में मेरे पति जाने शुरू हुए, थोड़े सुधरने शुरू हुए और धर्म की यात्रा पर चलने शुरू हुए। सो मैंने कहा मेरे पति की उम्र केवल एक ही महीने की है अभी, वो भी अब होंगे, अभी तक पूरे हुए नहीं है। मेरे पति थोड़े अब सुधरने शुरू हुए हैं, संत का satsang करने लगे हैं, मंदिर जाने लगे हैं, स्वाध्याय करने लगे हैं, सामायिक करने लगे हैं, थानक जाने लगे हैं, रोज वहां दशहरा मैदान में जा रहे हैं और जीवन को सुधारने लगे हैं। तो मुझे लगा कि अब मेरे पति एक महीने के होने लग गए हैं। तो कहा फिर तूने ये कैसे कहा कि सासू मां दो साल की है? कहा ये मैंने इसलिए कहा कि दो साल पहले मेरी सासू मां के हार्ट का दौरा पड़ा था और उसके बाद उनको अक्कल आई कि जीवन का समापन कभी भी हो सकता है। और जिस दिन ये बुद्धि आई तो मेरी सासू मां ने धर्म आराधना करनी शुरू कर दी, नेक और पवित्र काम करने शुरू कर दिए, संतों के satsang में जाना शुरू कर दिया, थानक में जाकर सामायिक करना शुरू कर दिया। तो मेरी सासू मां का जन्म तो दो साल पहले ही हुआ। तो कहा बेटा एक बात तो बता, मुझे बड़ा गुस्सा आया तेरी बात को सुनकर, जो तूने ये कहा कि मेरा ससुर तो कहां है, सास की पेट में है, मुझे बड़ा गुस्सा आया तेरी बात पर। <laughs> बहू ने कहा पापा जी क्यों गुस्सा करते हो? अरे आप कोई सत्कर्म नहीं करते, कोई अच्छा काम नहीं करते, इतना अनाप शनाप पैसा है आपके पास पर आप एक कौड़ी का दान नहीं देते, बूढ़ापा साथ आ गया है पर आप दिन भर लेखानुमा करते रहते हैं, रोकड़ बही लिखते रहते हैं, जमा नावे करते रहते हैं, पर भगवान का नाम नहीं लेते, मंदिर नहीं जाते, संत का satsang नहीं करते, पवित्र काम नहीं करते, नेक काम नहीं करते, दो सेकंड भी बैठकर भगवान का नाम नहीं लेते, तो सोचो आपका जन्म हुआ कि नहीं हुआ। तो मुझे लगा अभी तक आपका जन्म हुआ ही नहीं है, आप तो पेट में ही रह गए। ससुर को लगा यार बहू रानी ने बात तो बहुत जोरदार कही है। ससुर को लगा कि बहू रानी ने बात तो बहुत जोरदार कही है, पच्चीस दिन के satsang का यह प्रभाव पड़ गया इस पर। कहा बेटा ठीक है। हाँ महाराज, वो कहने लगे संत प्रवर चलिए मैं भी अपना जन्म सुधारता हूं, अब मैं भी अच्छे काम करूंगा, नेक काम करूंगा, खूब दान पुण्य करूंगा, अपने बुढ़ापे को सार्थक करूंगा। आ गए वो अपने घर पे, आके मुनीम जी को बुलाया कि अब मुझे खूब दान करना है, गरीबों को धान देना है, अनाज देना है। एक काम करो, आसपास के गांव में जाओ, बरसात का मौसम है, कहीं पर पुराने सस्ते गेहूं मिल जाएंगे, सड़े हुए भले हो कोई दिक्कत नहीं, जितना सस्ते से सस्ता।
जितने सस्ते से सस्ते गेहूं मिल जाए, पांच ट्रक गेहूं खरीद कर ले आओ, पूरे नगर में गेहूं का दान दूंगा, सब गरीबों को, सब झोंपड़पट्टी वालों को दान दूंगा। मुनीम जी गए, खोज खाज कर राशन के गेहूं जो सड़ चुके थे, गल चुके थे, दुर्गंध मार रहे थे, ऐसे गेहूं कहीं मिल गए सवा रुपये किलो में, और वो गेहूं की पांच ट्रकें भराकर मुनीम जी ले आए। पापा जी ने गेहूं को देखा, कीमत को देखा, सवा रुपया किलो, कहा ठीक है ठीक है, बिल्कुल ठीक लेके आया तू, सवा रुपया किलो, अरे यहां तो चौदह रुपया किलो मिल रहे गेहूं, तू सवा रुपया में ले आया, कमाल का आदमी निकला। बहू रानी ऊपर खड़ी थी, वो देख रही थी कि ससुर जी सुधरे तो हैं पर अभी तक पूरे नहीं सुधरे। सो उसने अपने पास खड़े नौकर से कहा, जा दौड़ के जा नीचे, और ये जो अभी अभी गेहूं से भरा हुआ ट्रक आया है ना, इसकी एक बोरी और उसमें से पांच किलो गेहूं निकाल के ला और झट से पिसवा कर ला। वो नौकर गया, उसमें से पांच किलो गेहूं निकालाए, पिसाए, आटा बन के आया, और बहू ने घर में उसी आटे से रोटियां बनानी शुरू की, उसी आटे से रोटियां बनानी शुरू की। वो रोटियां बना रही थी, रोटियां बनाकर जैसे ही ससुर जी खाना खाने बैठे कि उसने थाली में वही रोटियां परोस दी। ससुर जी ने पहला कौर लिया, कहा क्या बात है, उबकी क्यों आ रही है? दूसरा कौर और मुंह तक लेकर आए, उसमें तो दुर्गंध आ रही है, कहां से ये आटा लेके आई बहू? अरे तू कैसे सड़ियल कोई आटा लेके आ गई है, कोई दवाई गिर गई, उल्टियां आ रही है, उबकी हो रही है मुझे, और उनको उल्टियां हो ही गई। कहा बहू ये कहां से आटा आया? कहा कुछ नहीं पापा जी, बिल्कुल सही आटा है, जो आपने गेहूं मंगाए हैं ना गरीबों को दान देने के लिए, मैंने उसी गेहूं में से पिसवाए हैं। अरे बहू तू मुझे जान से मारेगी क्या? ऐसे वो तो मैंने गरीबों को दान देने के लिए मंगाए हैं, अरे तूने उसी सड़े हुए गेहूं के मेरे लिए रोटियां बना दी। बहू मुस्कुराई, कहने लगी पापा जी मैंने इसलिए बनाई ताकि आपका अभ्यास हो जाए। कहा कौन सा अभ्यास? कहा पापा जी कहते हैं ना जो तुम देते हो वापस वही तुम्हें मिलता है, तो आप इस जन्म में अगर सड़े हुए गेहूं का दान देंगे तो अगले जन्म में कौन सा अच्छा आटा खाने को मिल जाएगा। हाँ बहू रानी तू बात तो ठीक कह रही है। कहा हाँ बहू रानी तुम बात तो ठीक कह रही है। मुनीम जी ले जाओ ये सारे गेहूं गांव के बाहर ले जाकर फेंक दो, अच्छे बढ़िया क्वालिटी के पंद्रह रुपए किलो के गेहूं खरीद कर लाओ, पांच के बजाय एक ट्रक भी लाओ, पर बढ़िया वाले सबसे अच्छे वाले पंजाब के जो गेहूं आते हैं वो खरीद कर लाओ और उन गेहूं को गरीब को बांटेंगे। गेहूं आ गए, घर में उतर गए। संयोग से उसी समय मेरा घर में जाना हुआ। मैंने देखा बहू रानी थाली बजा रही थी। मैंने कहा बहन जी क्या हुआ, थाली क्यों बजा रही हो? कहने लगे आज मेरे ससुर जी भी पैदा हो गए।
आज मेरे ससुर जी भी पैदा हो गए। कहानी तो पूरी हो गई, पर हर बूढ़े आदमी को दोबारा पैदा होने का संदेश दे गई। हर किसी व्यक्ति को अपने जीवन में एक बार और पुनर्जन्म लेने का संदेश दे गई कि व्यक्ति ये आत्मचिंतन करे कि वो बचपन को पूरा कर चुका, जवानी को भोग चुका, अब ये जो बूढ़ापे के पल आए हैं, उन बूढ़ापे के पलों को आदमी कितना सुनहरा बनाएगा, कितना आनंदपूर्ण बनाएगा। क्या वही मोह माया, वही राग द्वेष, वही मूर्छा, वही ईर्ष्या, वही चिंता, वही कषाय, वही क्रोध, क्या इन्हीं सब में घिरा रहेगा या अपने बूढ़ापे को शांति के पलों की ओर, प्रेम के पलों की ओर, सेवा शुश्रूषा दया दान आराधना की ओर लेकर जाएगा। विराधना तो बहुत की जा चुकी, आराधना की शुरुआत जीवन में कब होगी? मनुष्य का जन्म, मनुष्य का जीवन एक सूर्य की तरह होता है। जैसे सूरज उगता है तो समझो कि हमारा जन्म हुआ है, दोपहर हुई यानी समझो कि हमारी जवानी आई है, सांझ हो तो समझो बूढ़ापा आया है, और रात हो तो समझो जीवन की कहानी ही खत्म हो गई है। ये रोज उगने वाला सूरज ये बेकार में नहीं उगता, ये अर्थहीन नहीं आता, ये हमेशा अपने जीवन को हमें प्रेरणा देने के लिए आता है कि जिस तरह देखो भोर हुई यानी तुम मां के पेट में आए हो, सूर्य का उदय हुआ यानी तुम्हारा जन्म हुआ है, जवानी यानी दोपहर है, सांझ यानी बुढ़ापा है, रात यानी राम राम सत्य है। ये जिंदगी जो नए नए पड़ाव बदलती रहती है, जहां जहां बचपन है वहां वहां आने वाले कल को यौवन है, जहां जहां यौवन है वहां वहां आने वाले कल को बूढ़ापा है, जहां जहां बूढ़ापा है वहां वहां आने वाले कल को मृत्यु भी है। जिसने बचपन को सही तरीके से जिया वो व्यक्ति जवानी को सही तरीके से जी लेता है, जिसने जवानी को सही तरीके से जी वो व्यक्ति अपने बूढ़ापे को भी सही तरीके से जीने में कामयाब हो जाया करता है। मेरे भाई, हर आदमी जो बूढ़ापे से घबराया करता है, कहीं मैं बूढ़ा ना हो जाऊं, कहीं मेरे शरीर पे बूढ़ापा झलकने ना लग जाए, कहीं मेरे चेहरे पर झुर्रियां ना छा जाए, कहीं मेरे बाल सफेद ना हो जाए, कहीं मेरी कमर झुक ना जाए, कहीं मेरे घुटने जवाब ना देने लग जाए, और इस तरह अलग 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 तरह से आदमी अपने बूढ़ापे से घबराया करता है। बूढ़ापा जीवन का समापन नहीं, बूढ़ापा नए जीवन की शुरुआत है। बूढ़ापा जीवन का अंत नहीं, बूढ़ापा जीवन का अभिशाप नहीं, यह तो नए नए अनुभवों से भरा हुआ जीवन जीने की कला है।
बूढ़ापा उसके लिए अभिशाप बन जाता है। जो लोग बूढ़ापे को सही तरीके से जीना नहीं जानते, पर जिन लोगों ने बुढ़ापे को सही तरीके से जीना सीख लिया, उन्हें मालूम है कि बुढ़ापा कितना आनंदपूर्ण होता है। ज्ञानार्जन के लिए बचपन है, धनार्जन के लिए जवानी है, पर बुढ़ापा सोचो किसके लिए है, बताएंगे। बचपन है ज्ञानार्जन के लिए, जवानी है धनार्जन के लिए, पर बुढ़ापा है पुण्यार्जन के लिए। और आओ अपने जीवन में दो कदम आगे बढ़ाओ। मैं जो आज बातें कह रहा हूं ये उनके काम की है जो बूढ़े हो गए हैं, और मैं जो बातें कह रहा हूं ये उनके काम की है जो आने वाले कल को बूढ़े होने वाले हैं। इसलिए पंडाल में जितने लोग बैठे हैं, जितनी महिलाएं बैठी हैं, हर किसी के लिए मेरी बातें काम की रहेगी। उनके लिए भी जिनके बाल धौले हो गए, और उनके लिए भी जिनके बाल धौले होने शुरू हो गए। और काले बाल वालों ज्यादा इतराना मत, एक दिन तुम्हारे भी बाल धौले होने वाले हैं। और याद रखना, बालों को काला करके बुढ़ापे को ढका तो जा सकता है, तो बाकी सब जगह तो धौले बाल वाले ही मिलेंगे, काले बाल वाले ढूंढो तो भी नहीं मिलेंगे। कोई करा खराया मिल जाए तो बात अलग है। तो बालों को काला करके बुढ़ापे को ढका तो जा सकता है, पर नोट कर लेना, बचा नहीं जा सकता है। बालों को काला करके आदमी बुढ़ापे को ढक तो सकता है, पर बुढ़ापे से बच नहीं सकता। जब ये आने वाला है तो क्यों न ये आए, उससे पहले इसकी तैयारी कर ली जाए। बुढ़ापा आना तय है, जिसको लंबी जिंदगी जीनी है उसको बुढ़ापा आएगा। यहां जन्म है, जन्म के साथ जरा है, जरा के साथ रोग है, और रोग के बाद मृत्यु है। जन्म, जरा, रोग, मृत्यु, ये सब जीवन के चरण हैं। इनको टाला नहीं जा सकता, इनको रोका नहीं जा सकता, इनसे बचा नहीं जा सकता। वो भगवान श्री बुद्ध की कहानी है ना कि जब वो राजकुमार थे, जन्म होते ही घोषणा कर दी गई कि ये बड़े होकर महान संत बनेंगे। पिता ने बाहर निकलने की मना कर दी, राजमहल के बाहर नहीं जाएंगे। चारों तरफ चौकीदार लगा दिए गए कि किसी भी हालत में राजकुमार राजमहल के बाहर न जाए। और आखिर एक दिन जैसे तैसे राजकुमार घोड़े पर बैठकर राजमहल से बाहर निकल गया, राजमार्ग पर चल रहा था और उसने देखा किसी एक गर्भवती महिला को पेट फूला हुआ था, दर्द से थोड़ी कराह रही थी। कहा, क्या बात है सारथी, इस महिला का पेट क्यों फूला हुआ है, ये इतनी पीड़ा से कराह क्यों रही है? सारथी ने कहा, राजकुमार आप नहीं जानते क्योंकि आपने दुनिया नहीं देखी, ये महिला किसी बच्चे को जन्म देने वाली है, इसलिए इसका पेट फूला हुआ है और दर्द से करा रही है। तो बुद्ध ने पूछा, क्या हर किसी व्यक्ति का जन्म दर्द से होता है? थोड़ी दूर आगे चले कि बुद्ध ने देखा एक आदमी खाई हुई चीजों की वापस उल्टी कर रहा था। बुद्ध ने पूछा, अरे भाई सारथी, ये आदमी क्या कर रहा है? कहा, राजन राजकुमार, ये आदमी बीमार पड़ गया है और इसको उल्टियां हो रही है। क्या हर आदमी बीमार पड़ता है? हाँ राजन, हाँ राजकुमार, आखिर हर आदमी कभी ना कभी तो बीमार पड़ता ही है। शरीर के दो धर्म हैं, नंबर एक ये रोग धर्म है, नंबर दो ये मृत्यु धर्म है। इसमें कोई ना कोई रोग होगा और नंबर दो इसकी मृत्यु होगी। राजकुमार और आगे चले और तभी देखा कि एक बूढ़ा आदमी हाथ में लकड़ी पकड़े हुए, कमर झुकाए हुए धीरे धीरे चले जा रहा था। तो राजकुमार ने पूछा, अरे भाई ये आदमी कौन है, ऐसे क्यों चल रहा है? कहा, राजकुमार आप दुनिया को नहीं जानते, ये आदमी।